कि हैं लो गाइस तुस्वागत है आपका एक और तड़कते बढ़कते गेमप्ले में और आपको पता ही चलिया होगा मैं क्या करने वाला हूं आज हम करने वाले हैं ट्रोल इने लूबो को टेको डेमो तो आप देख चुके हो यह देखो अभी यह बंदा अपनी सकॉर्ड से में से बिठर चुका था तो आम ने से घर लिया और ब्रेचारा अपनी सकॉर्ड को बोला रहो होगा इसकी सकॉर्ड को भी आने दो और इसे और यज़ो यह दो वारम आने यह दो हमारें के ऊWork और सामनी रेता एक बंदा इसके थोड़े सी मो रहती है मेरे चैवन इसे डामि तोटने के पड़ी है चाहीं होगा और एक बंदा यहां रहता है इसे भी मेरा टीमेट लोड़का देता है अभी देखो सामने रहता है एक बंदा जिसके मैं मारता हूँ इस पर वो निप वो चला जाता है कवर में अब मुझे लग रहा है वो सही बंदा है बट वो तो इतना विकार देखो अब उते पता था कि हम सामने हैं तब भी वो क्यों निकला भाई कवर हमारी तरफ ही भगा आ रहा है अब दे दिया उसके फिर हम चड़ जाते हैं सिजा उसकी छाती पे मतलब की रस कर देते हैं और वो यहां मिलता तो है नहीं बट मैं सोचता हूँ सेल्टर म इसको बचाने जब तक मेरे टीमेट को यह लोग धर चुके होते हैं अगर टीमेट में इनके चंगुल से निकल पाया तो मैं तुझे रिकॉल जरूर करूंगा मगर क्यों अब यहां पर में एक बंदे को तो नौक दे देता हूँ पर दूसरा बंदा मेर पे चड़ जाता और मैं इसके भी अरे चचा किस पर रस कन्या आयो थोड़ा देख दा के रस किया करो यार तुम भी और यह देखो गाइस इसके दूर से पढ़ जाती और मेर को फ अब इसके एम टूफोन है डी लोड़ पर अब बोर अब इस वाली सकॉर्ड को फिनिस करने के बाद मैं सामने देखने लग जब मैं रस कर रहा तो मेरे को सामने से पढ़ती है अब मैं यहीं देखने लगता हूँ और मेरे को कोई बंदा दिखता तो है नहीं बट यह देख अब यह स्काथे हने मीश आंजिट इस दूसरा लगा लिए मैंस दूसरा दीसरा कभी बियो कैम इस से आप बची नहीं सकते अब यहां देखो मैं अराम से जा रहा हूँ तभी एद्जू acknowledge मेरे को एक दिख जाता इसके अब जरता हूद मेरे को दूसरा वंदा नहीं दिखत इतना केम्पिंग भी जरूरी नहीं है इसको देखुना यह अलगी नसे कर रखा है यह कहीं पे भी मतलब एक हद होती है केम्पिंग के भी यार अब लास्ट जोन रहता है और दो बंदे अलाइव रहते हैं और मेरा टीमेट दो बंदों पर देख लेता और उनके भलक जाता है मैंने उस से पीछे आजा बट वो नहीं सुनता अब यह देखो अब गाइस नेक्स मैट मैं लगा देता हूं और मैं उतरता हूं पोचंग की अब मैं आके फायर आता है तो मैं आज से आ जाता हूं और यह दो को बाट बाइसा फिल देने आगा फिरीका और सामने की तरफ बट अभी देखना है यह बंदा आ रहा है और इसके मैं मारता हूं तभी मेरा वाइफाई हग देता हूं सालिक भंसे उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो और मेरी पिंग पे ध्यान दो भाई एक दम से मुझे तो लगा मैं खतम भाई क्योंकि मेरे अब ही ठीक नहीं हुआ था पिंग और अभी देखो थोड़ी सी ठीक होई बट ये बंदा मेरे को सही है कि मारता नहीं है अब ये देखो इधर से आएगा अब इसके बहुत बुरा मरता अभी इसका दूसरा वाला बंदा सामने ही था और ये आ भी रहा था मैंने सोचा कि आने दो इसे क क्योंकि पिंग हाई है और मैंने मारा तो लखड़ा हो जाए और ये देखो फिर से पिंग आई हो गया अभी देखना यह यहां पर रस्क करने लगता मैं मारता है चल तेरी पैंस कि किस पर रस्कर रहा है देख दाक तो लिया कर भाई मेरे और इसको तीसरा बंदा भी आने लगता है अब मुझे तो लगा भाई क्योंकि मेरी हील थोड़ी सी कम हो गई थी वैसे वह ज्यादा कुछ तो खाड़ नहीं पाया मेरा बट मैं फिर भी एनरजी सिरिंग लगा देता हूं क्यों रिस्क लेना खाम मैं खां और गाईज अभी इसका सामने आ जाता है बंदा अब सामने की तरफ रहते हैं बंदे और मैं बॉलाने की कोसित करता हूं और यह देखो भाई इसमें से एक बंदा आ भी जाता है यह देखो सामने आ रहा है अब इसके जात जो होने वाला है मुझे भी बहुत बार भुलाया गया बहुत बन के बट मैं तो मार देता हूं यह कभी-कभी मैं बहुत बुंदी तरह मर भी जाता हूं गाइस जो इसके साथ होने वाला यह तो मुझे लग रहा है पब जी मुवायल ही डिलीट कर देगा बीजी एमाई जो भी है अभी आयता केड़ी बढ़ाने आयता अपनी भाई वो मेरे को गाली दे रहा हूँ कजम से के बोट बनके बुलाता है और फिर मारता है अब गाइस ये तो बिचारा तड़ अपने लग रहा था इसे मैं उठा लेता हूं अपने कंदे पर और इसे ले जाता हूं घर में भाई तेरी क बढ़ा सा लग रहा है वे ओ भाई डीपी कैसे चल रहा है और इधर आ गया भी तो गाइस ये किसी को बॉट नहीं समझना चाहिए बॉट से कभी कभी हम मर जाते हैं और ये देखो अब ख़तम कर देगा कैप रो पर रुख जा अरे पढ़ी इस के थोड़ी बहुत गाइस अभी मार्च मार्च से गाइस कोई नहीं देगा सब्सक्राइब जरूर करके जाना और लाइक ठोक देना